प्यारे बच्चों, आज हम वर्कशीट नंबर 93 करेंगे, जो छः से आठ क्लास के लिए बच्चों, यानी छः, सात और आठ तीनों क्लासों के लिए ये वर्कशीट है बच्चों। तो ये वर्कशीट बच्चों देखिए, कोरोना वायरस से संबंधित है। अब तक आप कोरोना के बारे में काफ़ी जागरूक हो चुके हैं। नीचे दिए गए चित्रों के सामने कोरोना से संबंधित कोई बात या संदेश लिखिए। तो जो ये कुछ तस्वीरें दी गई हैं, इनके सामने आपको संदेश लिखना। जैसे आप पहली तस्वीर देख रहे होंगे, इसमें आप क्या लिखेंगे, अपनी तरफ से आप लिख सकते हैं। तो घर में आप सुरक्षित रहें, घर में सेफ रहें, सुरक्षित रहें, सुरक्षित रहें। तो घर के अंदर रहें और सुरक्षित रहें। तो आप इसमें लिखेंगे घर के अंदर रहें, घर के अंदर रहें और सुरक्षित रहें। तो ये वाली चीज़ इसमें आप लिख देंगे। दूसरा पॉइंट देखिए बच्चों, इसमें देखिए बाहर जब भी जाएं तो इस तरह सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करें। पब्लिक प्लेसेस पर, यानी पब्लिक बच्चों, पब्लिक प्लेसेस या सार्वजनिक स्थानों पर आप लिख सकते हैं इसके स्थान पर, सार्वजनिक स्थानों पर, सार्वजनिक भीड़ भाड़ वाले इलाकों में स्थानों पर उचित दूरी का पालन करें, उचित दूरी का पालन करें। उचित दूरी बनाए रखें लोगों से और उचित दूरी पर बैठें, जैसे ये चित्र में आप देख रहे हैं ऐसा करें। और मास्क का प्रयोग करें जैसे इसमें दिखाया गया है। ये बच्चों देखिए ये वाला चित्र, खांसते समय, खांसते समय हमेशा हमेशा रुमाल का प्रयोग करें। खांसते या छींकते समय, या छींकते भी आप इसमें जोड़ सकते हैं, छींकते समय, खांसते या छींकते समय रुमाल का प्रयोग अवश्य करें, प्रयोग करें। तो ये वाला पॉइंट आप इसमें लिखेंगे। उसके बाद देखिए बच्चों, ये वाला चित्र देखिए, इसमें देखिए क्या दिखाया गया, दस्तानों का प्रयोग करें। तो दस्तानों का का प्रयोग करें, प्रयोग करें। उसके बाद है नीचे वाले चित्र में मास्क का प्रयोग करें। मास्क बाहर जब जाएँ तो मास्क का प्रयोग ज़रूर करें, प्रयोग ज़रूर करें। तो ऐसे आप इनको फिल कर ले बच्चों। फिर देखिए, अगर कोई ऐसी बात लगती है कि आपको संभावना लगती है कि कोरोना हो गया, तो डॉक्टर से सलाह लें और डॉक्टर से जांच कराएं। उचित समय पर, उचित समय रहते समय रहते हमें उचित समय पर डॉक्टर से डॉक्टर से जांच करवाएं। तो जांच ज़रूर करवाएं बच्चों इस तरह। और वस्तुओं को छूने से पहले दस्तानों का प्रयोग करें। वस्तुओं को छूने से पहले दस्तानों का प्रयोग ज़रूर करें, ये फील कर सकते हैं आप इसमें। फिर आगे देखिए बच्चों, ये वाला देखिए, भीड़ भाड़ वाले इलाकों में सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करें। इस तरह से उचित दूरी ज़रूर बनाए रखें लोगों से, लोगों से उचित दूरी बनाए रखें, लोगों से उचित दूरी बनाए, उचित दूरी बनाए। आगे पॉइंट देखिए बच्चों, नियमित रूप से व्यायाम करें। इसमें लिखेंगे नियमित रूप से, नियमित रूप से व्यायाम करें। तो नियमित रूप से व्यायाम ज़रूर करें, यह आपके स्टेमिना को बढ़ाता है। आगे देखिए बच्चों, कोरोना वॉरियर्स योद्धाओं को धन्यवाद देते हुए कुछ शब्द लिखिए। तो कुछ शब्द आप लिख सकते हैं बच्चों, जैसे पुलिस के लिए आप लिख सकते हैं, पुलिस ने हमारी बहुत सहायता की और सहायता कर रही है और लोगों को चेतावनी भी देती रहती है। पुलिस लोगों को चेतावनी देती रहती है।
कि आप हमेशा मास्क का प्रयोग करें, सोशल डिस्टेंसिंग का प्रयोग करें। तो हम इनको धन्यवाद देते हैं। पुलिस हमेशा लोगों को को सचेत रखती है। कई लोगों के चालान भी काटती है अगर कोई ऐसा नहीं करता है तो। और डॉक्टर को खासकर हम डॉक्टरों को, नर्सों को हम खासकर इसमें धन्यवाद देंगे, क्योंकि डॉक्टर और नर्सों ने इसमें काफ़ी लंबे समय तक कार्य किया है और कई डॉक्टरों ने तो चौबीस चौबीस घंटे तक बच्चों बगैर सोए कार्य करते रहे हैं। तो आप ये वाली इस तरह से लाइनें इसमें जोड़कर लिख सकते हैं, आप अपनी तरफ से भी ऐड कर सकते हैं। सबने मिलकर और इसके अंदर योगदान दिया है। तो जिन जिन लोगों ने इसमें योगदान दिया, जैसे पुलिस हो गई, गार्ड हो गए, नर्सें हो गई, पुलिस हो गई, आर्मी वाले हो गए और सिक्योरिटी गार्ड वाले हो गए, इन सबने मिल कर के इसमें कोविड नाइन्टीन को रोकने में सहायता दी है।